आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एम आई के पावर बैंक का रिव्यू। इसे मैंने ऑनलाइन मंगवाया है, ये मैंने amazon से मंगवाया है और इसे ऑर्डर करने के दो दिन के अंदर ही ये मेरे पास पहुंच गया है। और अभी मैं आपके सामने ही इस पैकेट को ओपन कर रही हूँ। तो देखते हैं कि इसमें से क्या निकलता है, ओरिजिनल है, डुप्लीकेट है, कैसा है, अभी आपके सामने ही देखते हैं। तो इसमें से निकला है एक यूज़र मैनुअल, जिस पर सारी डिटेल दी हुई है, सारी इंस्ट्रक्शंस वगैरह दी हुई हैं। और इसकी M R P eleven ninety nine थी और ये मुझे मिला है एट नाइन्टी नाइन रुपीज़ में amazon पर। तो ये इसका बिल है और ये है power bank, M I power bank two I ten thousand M A H और ये मेड इन इंडिया है। बॉक्स की बैक साइड पर सारा डिटेल दी हुई है। इस पर लिखा हुआ है कि इसमें एक पावर बैंक है, एक यू एस बी केबल है, एक यूज़र मैनुअल है और इसकी मैन्युफैक्चरिंग भी लिखी है। तो अप्रैल टू थाउजेंड नाइनटीन की मैन्युफैक्चरिंग है और इसकी M R P eleven ninety nine लिखी है और amazon पर मुझे ये एट नाइन्टी नाइन में मिला है और ये मेड इन इंडिया है। तो आइए इसको खोलते हैं और देखते हैं पावर बैंक को। आज की डेट में पावर बैंक बहुत ही ज़रूरी है। जो लोग ट्रैवलिंग करते हैं, ज़्यादा फ़ोन यूज़ करते हैं, तो उनके लिए तो ये बहुत ही ज़रूरी है। और इस पावर बैंक की खासियत ये है कि इस पर दो मोबाइल एक साथ चार्ज किए जा सकते हैं। तो इस बॉक्स में से एक यू एस बी केबल निकली है और एक पावर बैंक निकला है। तो ये बहुत ही स्लीक सा पावर बैंक है और इस पर एम आई का लोगो देखकर ही पता लगता है कि ये original power bank है। पावर बैंक के ऊपर भी इसकी पूरी डिटेल दी हुई है और दूसरी साइड पर आप देख सकते हैं कि इसमें दो मोबाइल चार्ज करने का पोर्ट बना हुआ है और ये पावर बैंक को चार्ज करने का और ये ऑन ऑफ का। और जहाँ पर इस चार लाइट्स लगी हुई हैं, एल ई डी लाइट्स लगी हुई हैं और ये यू एस बी केबल इसके साथ एक मिलती है। अगर आपने दो मोबाइल एक साथ चार्ज करने हैं तो आपको एक यू एस बी केबल मार्केट से परचेज़ करनी पड़ती है।
तो अभी इसको ऑन करके भी मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कहाँ से ऑन होगा। तो ये ऑन ऑफ का बटन है, इसको प्रेस करेंगे तो इस तरह से चार लाइट्स ब्लिंक होंगी। तो अभी पावर बैंक ऑन हो गया है। अगर हमने इसे ऑफ करना है तो उसी बटन को हम कुछ सेकंड के लिए प्रेस करेंगे। तो अभी मैंने प्रेस कर दिया है, तो ये टेन टाइम ब्लिंक करेगा। तो अभी आप देखेंगे कि टेन टाइम लाइट्स ब्लिंक करेंगी और फिर अपने आप ऑफ हो जाएगा। तो अभी इसकी लाइट रुक गई है, तो अभी ये ऑफ हो जाएगा। बॉक्स की एक साइड पर एंटी काउंटरफिट लेबल लगा हुआ है, उस पर लिखा हुआ है कि यहाँ पर स्क्रैच करने पर एक कोड मिलेगा, वो सिक्योरिटी कोड होगा। तो साथ ही यहाँ पर एम आई की साइट भी दी हुई है, तो इस कोड को हम उस साइट पर जाकर चेक कर सकते हैं और उससे हमें पता चल जाएगा कि ये प्रोडक्ट जेन्युइन है या फिर डुप्लीकेट है। तो सब इसमें चेक हो जाएगा।
amazon से मंगाया हुआ एम आई का पावर बैंक बिल्कुल ओरिजिनल है। इसका सिक्योरिटी कोड डालकर मैंने साइट पर भी चेक कर लिया तो ये ओरिजिनल है और ये बहुत ही जेन्युइन प्राइस में मुझे मिला है और बहुत अच्छी कंडीशन में मिला है, कोई डैमेज नहीं था, बहुत ही अच्छी कंडीशन पैकिंग में मिला है।